हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे 1000 MCQs के पार्ट 8 की। इससे पहले हम 7 पार्ट डिस्कस कर चुके हैं। जो दोस्त हमारे साथ नए जुड़े हैं उनको बता देते हैं ये आपको कहाँ पे मिलेंगे। ये आपको मिलेंगे हमारी प्लेलिस्ट के अंदर। जो प्लेलिस्ट है आप वहाँ पे जाए और वहाँ पे आपको 1000 MCQs के नाम से एक फोल्डर मिलेगा, वहाँ पे ये सातों पार्ट आपको मिल जाएंगे। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs आपको इन 7 पार्ट के अंदर बताए गए हैं और आगे आने वाली हर एक पार्ट में आपको बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। साथ ही आपको टॉपिक्स, मेडिकल सर्जिकल का टॉपिक हो, चाहे ओबीजी का टॉपिक हो, चाहे फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग का टॉपिक हो, आपको टॉपिक्स भी पढ़ाए जाएंगे, तो आप उन्हें भी ज़रूर देखना। साथ ही आपको बता देते हैं दोस्तों, अगर आप डेली टेस्ट देना चाहते हैं और सभी प्रकार की पीडीएफ और इस पेपर की पीडीएफ भी आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम ग्रुप Nursing Challengers के अंदर। आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर जुड़ जाना है और वहाँ पे डेली आप टेस्ट भी दे सकते हो और पीडीएफ, सभी प्रकार की पीडीएफ भी आप ले सकते हो। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं और मैं आपको क्वेश्चन और उनके आंसर्स बता दूंगा। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत हो, कोई रेशनल चाहिए किसी भी क्वेश्चन का, तो आप मुझे Nursing Challengers ग्रुप में डायरेक्ट मेरे से सिर्फ मेरे को पर्सनली मैसेज करके पूछ सकते हो और यहाँ पे कमेंट करके भी पूछ सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Nurse interpret the contraction stress test reading of persistent late decelerations of fetal heart rate with uterine contraction as contraction stress test CST and आपने एक और पढ़ा होगा NST। CST का मतलब तो यहाँ पे दे रखा है कॉन्ट्रैक्शन स्ट्रेस टेस्ट। NST का मतलब क्या होता है फिर? NST का मतलब होता है non stress, sorry non contraction stress test. यहाँ पे देखिए एक नर्स है जो क्या कर रही है, CST के अंदर रीडिंग देख रही है और रीडिंग जब वो देखती है तो उसे क्या देखने को मिलता है, जो फिटल हार्ट रेट और जो यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शंस है उनके अंदर लेट डेसिलरेशंस उसको उस रीडिंग के अंदर देखने को मिलता है। अब आप एज ए नर्स जब आप CST में ऐसी रीडिंग्स देखते हैं तो अब आपको पूछ लिया जाता है, कोई डॉक्टर भी पूछ सकता है, आपको अपना दोस्त भी पूछ सकता है कि ये जो रीडिंग आपको दिखाई दे रही है इससे आपको क्या लगता है कि ये रिजल्ट पॉजिटिव है, नेगेटिव है या सस्पिशियस है। आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है वहाँ पर भी, तो आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर भी यही पूछा गया कि आप इस रिजल्ट को देख के क्या बताएंगे, तो आपको यहाँ पे option same as it is मिलेंगे। आपको यहाँ पे जो करेक्ट आंसर करना है वो करना है ऑप्शन ए पॉजिटिव। अगर late decelerations fetal heart rate और यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन के आपको दिखाई देते हैं CST के अंदर रीडिंग के अंदर, तो आप बता देना कि ये रिजल्ट क्या है, पॉजिटिव है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, the purpose of partograph include all the following except. Except से 15 से 20 क्वेश्चन एम्स के एग्जाम के अंदर हो, चाहे और कोई एग्जाम हो, सभी एग्जाम्स के अंदर एक्सेप्ट से क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। आपको क्वेश्चन का पता होता है कि क्वेश्चन ये है और इसका आंसर भी आपको पता होता है, लेकिन आप आंसर गलत करके आ जाते हैं, क्वेश्चन को कंप्लीट नहीं पढ़ पाते हैं। इसलिए कंप्लीट आप पढ़ भी लेते हैं लेकिन आप सोचते नहीं है कि इसमें क्वेश्चन में पूछा गया गया है। एक्सेप्ट को आप अच्छे से पढ़ना दोस्तों, यही आपकी वीकनेस होती है। एक क्वेश्चन देख लेना, जो एम्स के एग्जाम्स देते हैं उनके अंदर एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा मायने रखता है। करीबन एक क्वेश्चन सही हो जाता है तो वो एक हज़ार बच्चों से ऊपर निकल जाता है। तो देखिए यहाँ पे हर एक ही क्वेश्चन की हर एक ही नंबर की वैल्यू है। ओके, तो यहाँ पे देखिए पार्टोग्राफ के सारे के सारे क्या है, पर्पज है, एक को छोड़कर। ओके, यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना option C, to predict postpartum haemorrhage. Partograph से आप पोस्टपार्टम हेमरेज को प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं। ऑप्शन ए देखिए, to monitor the progress of labour, partograph से आप लेबर के प्रोग्रेस को मॉनिटर कर सकते हैं। नेक्स्ट है to assess the fetal wellbeing, fetal wellbeing को भी आप असेस कर सकते हैं पार्टोग्राफ से। नेक्स्ट है to identify the stage of labour, labour की स्टेजेस को भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं पार्टोग्राफ से। तो आपको यहाँ पे किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, radiological procedure to assess the anatomical patency and functional integrity of the fallopian tube by injecting dye. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको प्रोसीजर का नाम पूछा गया है। देखिए प्रोसीजर भी कौन सा है, क्वेश्चन को पढ़िए, radiological procedure to assess the. यहाँ पे आपको एक रेडियोलॉजिकल प्रोसीजर का नाम पूछा गया है जिसमें क्या करते हैं, असेस करते हैं anatomical patency and functional integrity fallopian tube की। जो फेलोपियन ट्यूब है उसकी एनाटॉमिकल पेटेंसी और फंक्शनल इंटीग्रिटी को कौन से रेडियोलॉजिकल प्रोसीजर से असेस करते हैं, जिस प्रोसीजर के अंदर डाई भी इंजेक्ट की जाती है। चलिए यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना है, वो करना है ऑप्शन बी, हिस्टेरोसाल्पिंगोग्राफी। ये वो प्रोसीजर है जिसके अंदर क्या करते हैं, डाई इंजेक्ट करते हैं और फेलोपियन ट्यूब की anatomical patency and functional integrity को असेस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, the term used to indicate irregular uterine bleeding between menstrual cycles. वैसे तो मैं आपको मेंस्ट्रुअल साइकिल के डिसऑर्डर के अंदर आपको ये कंप्लीट बता दूंगा, लेकिन यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आ ही गया तो आप देख लीजिए क्वेश्चन क्या पूछा गया है। क्वेश्चन आपको पूछा गया है वो टर्म बता दीजिए आप जो आपको ये डेफिनेशन जो है इस डेफिनेशन को इंडिकेट करती है। आपको डेफिनेशन दी गई है irregular uterine bleeding between menstrual cycles. Menstruation के दौरान अगर इरेगुलर यूट्राइन ब्लीडिंग होती है तो उस टाइम को क्या कहा जाता है। आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है ऑप्शन ए। स्पेलिंग में थोड़ी सी मिस्टेक है, एक वर्ड की मिस्टेक है आर की, यहाँ पे आप लगा लेना मेट्रोरेजिया। मेट्रोरेजिया का मतलब होता है irregular uterine bleeding between menstrual cycle.
बाकी मैं आपको ये सारी की सारी टाइम्स आपको अलग से बता दूंगा, अभी बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा क्योंकि 40 क्वेश्चन है यहाँ पे, अभी तक हम फोर्थ क्वेश्चन पे पहुंचे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, International Nurses Day theme for the year of 2019 is. 2019 की जो इंटरनेशनल नर्सेज डे सेलिब्रेट किया जाता है, आप मेरे को बताइएगा इंटरनेशनल नर्सेज डे कब सेलिब्रेट किया जाता है। कमेंट बॉक्स में आप अपना आंसर जरूर बताइएगा। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया वो ये है, इंटरनेशनल जो नर्सेज डे मनाया जाता है 2019 में जो मनाया गया था उस टाइम कौन सी थीम आपको दी गई थी, पूरे देशवासियों को कौन सी थीम दी गई थी इंटरनेशनल नर्सेज डे पे। यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना है option B, nurses a voice to lead health for all. ये क्वेश्चन पहले प्रीवियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, हालांकि पिछले साल नहीं पूछा गया लेकिन इस बार पूछा जा सकता है थीम को लेकर भी। तो आपको जितनी भी थीम्स मिलती है, चाहे 15 की हो, 16 की हो, 17 की हो, जो 21 तक की आपको थीम मिलती है वो सारी की सारी आप पढ़ लेना। यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर माना जाएगा ऑप्शन बी, ये 2019 की थीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the ideal roller bandage application for the body parts where the thickness varies such as over the forearm. देखिए एक आइडियल रोलर जो बैंडेज होती है वो बॉडी पार्ट पे लगाई जाती है ये, लेकिन यहाँ पे आपको पूछा गया है जो फोर आर्म है उसके ऊपर किस टाइप से बैंडेज आप लगाएंगे। फोर आर्म पे किसी प्रकार की कोई, अ, चोट मतलब एक्सीडेंट की वजह से कुछ लग गई है तो अब आप बताइए फोर आर्म के ऊपर आप किस टाइप की बैंडेज आप वहां पे लगाएंगे। तो दोस्तों आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option C, reverse spiral type से आपको बैंडेज फोर आर्म पे लगानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, as per newer guidelines the compression ventilation ratio with two rescuer adult rescuation sorry resuscitation is. देखिए जो अभी सीपीआर है, सीपीआर के अंदर कुछ चेंजेस किए गए हैं और वो चेंजेस क्या है मैं आपको बता देता हूं। आपको यहाँ पे पूछा गया compression and ventilation, compression and ventilation का जो रेशियो है वो सीपीआर के दौरान एडल्ट वन के अंदर कितना रखा जाता है। और यहाँ पे दो रेस्क्यूअर है, यहाँ पे आपको ये भी बताया गया है कि दो रेस्क्यूअर है, ठीक है, कितने रेस्क्यूअर है, दो रेस्क्यूअर है। तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option D, thirty by two, compression आपको थर्टी देना है और टू वेंटिलेशन आपको देना है। देखिए जो सीपीआर की न्यू गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग जो, अ, बच्चा होता है, इन्फेंट मान लीजिए या चाइल्ड मान लीजिए, उसके अंदर जो कंप्रेशन और वेंटिलेशन रेशियो होता है टू रेस्क्यूअर का वो होता है फिफ्टीन रेशियो टू, और अगर वन रेस्क्यूअर हो तो थर्टी बाई टू यहाँ पे आपको करना है। और अगर एडल्ट वन की बात करें तो एडल्ट वन के अंदर चाहे वन रेस्क्यूअर हो चाहे टू रेस्क्यूअर हो, आपको याद रखना है thirty by two compression and ventilation का रेशियो होता है। ये न्यू गाइडलाइन के अकॉर्डिंग आपको बता दिया गया है। अगर आप अब भी गलत करते हैं तो वो तो आपकी मर्जी है, मैंने आपको सही से बता दिया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, foot drop means, foot drop का मतलब क्या होता है, और आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option B, plantar flexion of foot.
फुट का प्लांटर फ्लेक्शन होना क्या कहलाता है? Foot drop. नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, the external rotation of hip in supine position is prevented by using a. External rotation of hip, जो हिप है उसके एक्सटर्नल रोटेशन को प्रिवेंट करने के लिए सुपाइन पोजीशन के अंदर क्या यूज करते हैं? आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option C, trochanter roll. Trochanter roll. और आपको बता देते हैं जो ट्रोकेंटर रोल है वो spinal cord injury S C I वाले पर्सन्स को लगाया जाता है, क्योंकि जो स्पाइनल कॉर्ड इंजरी है जब किसी पर्सन को होती है तो उसको मूव करने के लिए अब मना किया जाता है। अब आप मना करते हो तो वो क्या मूव करने से बंद हो जाएगा? नहीं होगा, वो फिर भी मूव करेगा, इसलिए उसको ट्रोकेंटर रोल लगाया जाता है जिससे वो रोटेशन ना बना सके, अपने बॉडी में मूवमेंट ना कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, in postural drainage supine in Trendelenburg position is given to drain secretions from. देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, पोस्चरल ड्रेनेज कर रहे हैं सुपाइन इन ट्रेंडलनबर्ग पोजीशन के अंदर, तो जो ड्रेन का सिक्रेशन हो रहा है वो किस जगह से हो रहा है, आपको ये पूछा गया है। तो यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर कर देना है option A, anterior segment of both lower lobes of lungs. जो लंग्स की दोनों लोब है, जो दोनों लोअर लोब है वो भी कहाँ की, एंटीरियर सेगमेंट की, वहां से अगर आप ड्रेन कर रहे हैं तो आपको सुपाइन इन ट्रेंडलनबर्ग पोजीशन में करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, thin superficial compact layer of decidua covering the blastocyst. वैसे इन कवरिंग के बारे में मैं आपको डेसिडुआ के अंदर अच्छे से पढ़ाऊंगा, लेकिन आप यहाँ पे समझिए क्या पूछा गया है। थिन सुपरफिशियल कॉम्पैक्ट लेयर, एक पतली सी सुपरफिशियल कॉम्पैक्ट लेयर होती है, कहाँ पे, डेसिडुआ की कवरिंग बनाती है ब्लास्टोसिस्ट के ऊपर, उसका नाम बता दीजिए। तो आपको यहाँ पे नाम बताना उसका, आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर कर देना है ऑप्शन बी, डेसिडुआ कैप्सुलारिस, जो क्या होती है, एक थिन सुपरफिशियल कॉम्पैक्ट लेयर होती है डेसिडुआ की, जो ब्लास्टोसिस्ट को क्या करती है, कवर करती है। बाकी मैं आपको इनके बारे में भी बताऊंगा और बहुत ही अच्छे से बताऊंगा आपको इनके बारे में भी, और यहाँ से क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, brownish black pigmented area in the midline of the abdomen of a pregnant woman exceeding sorry extending from xiphisternum to symphysis pubis. Xiphisternum से लेकर सिम्फाइसिस प्यूबिस तक एक ब्राउनिश ब्लैक पिगमेंटेड लाइन होती है। आपने ऑब्स्टेट्रिक एंड गायनेकोलॉजी के अंदर अच्छे से पढ़ा होगा, तो आपको ये बताना है कि वो लाइन को क्या कहा जाता है, उस लाइन को क्या कहा जाता है जो ब्राउनिश ब्लैक पिगमेंटेड लाइन होती है।
आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर कर देना है linea nigra. Option D is correct answer, linea nigra. Chloasma सिर्फ और सिर्फ फेस के ऊपर आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। लीनिया एल्बा और स्ट्रिया ग्रेविडेरम, इनके बारे में भी यहाँ पे आपको बताया गया है। देखिए Chloasma is irregular brownish and blackish spots especially on the face that occur sometime in pregnancy and disorder of functional changes in uterus and ovaries. अगर कोई फंक्शनल चेंजेज हो यूट्रस और ओवरीज, उस टाइम भी कोलाज्मा आपको देखने को मिल सकता है और प्रेगनेंसी के दौरान भी आपको कोलाज्मा देखने को मिलता है प्रेग्नेंट लेडी के ऊपर। और वहाँ पे कहाँ पे फेस के ऊपर कोलाज्मा की कंडीशन आपको देखने को मिलेगी। इसमें इरेगुलर ब्राउनिश या फिर ब्लैकिश स्पॉट्स आपको फेस पे नजर आएंगे। नेक्स्ट देखिए लीनिया एल्बा। एल्बा का मतलब क्या है? White line, white line. बाकी आपको ये जो, ये जो आपको एक्सप्लेनेशन है वो आपको पीडीएफ के अंदर मिल जाएगा और यहाँ पे आप पढ़ सकते हो। ज़्यादा अभी टाइम लगेगा मेरे को समझाने में, और आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the part of foetus which occupies the lower pole of the uterus. यहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछा गया है जो फिटस का पार्ट होता है जो यूट्रस के लोअर पोल को ऑक्यूपाई करता है उसे आप क्या कहते हैं। आपने अलग-अलग डेफिनेशंस पढ़ी होगी और जो क्वेश्चन पूछा गया था AIIMS NORCET 2020 के अंदर, वो प्रेजेंटेशन की डेफिनेशन आपको वहाँ पे पूछी गई थी और ऑलमोस्ट ने लाइव वहाँ पे करेक्ट आंसर कर दिया था और उनका आंसर गलत हो गया था। तो आपको ध्यान रखना है, इनकी डेफिनेशंस भी आप याद रखिएगा। प्रेजेंटेशन की डेफिनेशन क्या होती है, पोजीशन की क्या होती है, डिनोमिनेटर की क्या होती है और लाई की क्या होती है। तो आपको यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर क्या करना है, ऑप्शन बी प्रेजेंटेशन। यही क्वेश्चन आपको AIIMS NORCET 2020 में भी पूछा गया था। जो फिटस का पार्ट है वो जब लोअर पोल ऑफ यूट्रस से ऑक्यूपाइज होता है तो उस कंडीशन को क्या कहते हैं, प्रेजेंटेशन। और प्रेजेंटेशन अलग-अलग टाइप के होते हैं, आप सभी को पता है, breech presentation, cephalic presentation, vertex presentation, उनके अंदर अलग-अलग फिर डे-, अ, जो टाइप्स है वो सब टाइप्स है वो भी अलग-अलग होते हैं और उनसे भी कभी-कभार क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, low levels of maternal serum alpha fetoprotein levels are found in S sorry M S A F, M S A F P. यहाँ पे M S A F P का आपको फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, मैटरनल सीरम अल्फा फिटोप्रोटीन, ये M S A F P का भी पूरा नाम आपको पूछा जा सकता है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, लो लेवल, जो मैटरनल सीरम अल्फा फिटोप्रोटीन है उसका अगर लो लेवल आपको नजर आता है तो आप समझ जाएंगे कि इस बच्चे को कौन सी बीमारी हो सकती है, कौन सी कंजेनाइटल बीमारी हो सकती है। तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option B Down syndrome. Down syndrome के अंदर मैटरनल सीरम अल्फा फिटोप्रोटीन का लेवल डिक्रीज मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, passive movement of the head due to untwisting of neck sustained during internal rotation. यहाँ पे रोटेशन आप करेक्शन कर लेना, जो पैसिव मूवमेंट होता है हेड का किसकी वजह से, जब इंटरनल रोटेशन होता है, जब फिटस की डिलीवरी होती है उस टाइम क्या होता है, इंटरनल रोटेशन होता है, उस टाइम क्या होता है, नेक की अनट्विस्टिंग की वजह से हेड का पैसिव मूवमेंट होता है, उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं रेस्टिट्यूशन। क्या कहते हैं, रेस्टिट्यूशन। आपका करेक्ट आंसर माना जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, for active management of third stage of labour the nurse should administer. जो थर्ड स्टेज होती है लेबर की उस टाइम उसका एक्टिव मैनेजमेंट क्या किया जाता है और नर्स जो है वो क्या एक्टिव मैनेजमेंट करेगी, क्या एडमिनिस्टर करेगी। तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option A, oxytocin 10 unit with 1 minute. एक मिनट के अंदर 10 यूनिट ऑक्सीटोसिन आपको उस प्रेग्नेंट लेडीज को देनी है, जिस मदर की डिलीवरी हुई है उस मदर को आपको एडमिनिस्टर करवानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, as a nurse what will be your first action if a mother complains of increased body temperature for her newborn baby for 2 days old. Body temperature आपको बता दिया है 100.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। देखिए अभी अभी एक बच्चे की डिलीवरी हुई है, यानी कि न्यूबॉर्न बेबी है जिसका दो दिन, दो दिन उसको अभी डिलीवर हुए हुए हैं, तो उसमें जो बॉडी टेम्परेचर वो क्या है, बढ़ा हुआ है। ये कंप्लेन कौन कर रही है, उसकी माँ कर रही है। बेबी थोड़ी कहेगा आपको कि मेरा, अ, जो बॉडी टेम्परेचर वो बढ़ रहा है, मेरे को बुखार आ रहा है। और वो बॉडी टेम्परेचर आपको मिलता है कितना, 100.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो अब आप क्या करेंगे, नर्स वहाँ पे क्या करेगी, तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है असेस द फीडिंग पैटर्न। जो मदर है वो किस टाइप से फीडिंग करवाती है बच्चे को, वो आपको उस पैटर्न को असेस करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which among the following is not a sign of impending eclampsia. जो इम्पेंडिंग इक्लेम्सिया है उसका क्या नहीं है, साइन नहीं है। कौन सा एक ऑप्शन आपको ऐसा दिया गया है जो इसका साइन नहीं है, किसका, इम्पेंडिंग इक्लेम्सिया का, और वो कौन सा है, वो है option C raised body temperature. ये इक्लेम्सिया का साइन नहीं है। बाकी जो तीन ऑप्शन आपको दिए गए हैं, परसिस्टेंट फ्रंटल हेडेक होगा, डिमिनिश्ड यूरिन आउटपुट होगा और एपिगैस्ट्रिक पेन भी होगा। इम्पेंडिंग इक्लेम्सिया की ये सारी की सारी क्या है, साइन सिम्टम है, एक को छोड़कर, तो वो कौन सा नहीं है, raised body temperature. Next question देखिए, most common cause of postpartum haemorrhage is, तो ये तो आप सभी को पता है एटोनिक यूट्रस क्या है, मोस्ट कॉमन कॉज है पीपीएच का, पोस्टपार्टम हेमरेज का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the type of abnormality where umbilical cord is attached to membrane. देखिए जो अम्बिलिकल कॉर्ड है वो कहाँ पे अटैच हो रखी है, मेम्ब्रेन के ऊपर, तो इस एबनॉर्मलिटी को किस नाम से जाना जाता है, तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है ऑप्शन बी, Velamentous placenta. Velamentous placenta के अंदर क्या होता है, जो अम्बिलिकल कॉर्ड है वो मेम्ब्रेन से अटैच होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, a simple and cost effective method for reducing the risk of hypostatic pneumonia in a bedridden patient is. यहाँ पे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है और अभी कोविड नाइन्टीन भी चल रहा है। देखिए यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा गया है, सिंपल और कॉस्ट इफेक्टिव मेथड, बिल्कुल सिंपल यानी साधारण और कॉस्ट इफेक्टिव, ज़्यादा जो है कॉस्ट भी ना लगे पेशेंट के, ऐसा वो कौन सा मेथड है जिससे हाइपोस्टेटिक न्यूमोनिया के रिस्क को रिड्यूस किया जा सकता है। जो बेड रिडन पेशेंट्स होते हैं उनके अंदर हाइपोस्टेटिक न्यूमोनिया के रिस्क को रिड्यूस किया जा सकता है, तो वो कौन सा मेथड है? तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option C, frequent change of positions. आपको पोजीशंस फ्रीक्वेंट चेंज करते रहना है, प्रत्येक एक घंटे से आपको पोजीशन चेंज करते रहना है। बेड रिडन पेशेंट है तो पेशेंट खुद हिल नहीं सकता है, तो आप उसकी पोजीशन कंटिन्यूस हर घंटे से आप चेंज करते रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when transporting a patient with intercostal drainage tubes the nurse. देखिए एक नर्स जो है वो क्या कर रही है, एक पेशेंट को ट्रांसपोर्ट कर रही है जिसमें क्या लगा हुआ है, इंटरकोस्टल ड्रेनेज, यानी उसमें इंटरकोस्टल जो ड्रेनेज ट्यूब है वो लगी हुई है और उसमें ड्रेनेज हो रहा है, तो नर्स वहाँ पे क्या करेगी? तो आपको वहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option C, do not clamp the chest tube and keep the drainage system below the chest. आपको चेस्ट ट्यूब को क्लैंप नहीं करनी है, उसको बंद नहीं करनी है, और जो ड्रेनेज सिस्टम है आपको वो ड्रेनेज सिस्टम चेस्ट से नीचे रखना है। ऐसा नहीं है कि चेस्ट है उसके ऊपर आप पकड़ के लेके जा रहे हो पेशेंट को, ऐसा बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। एज ए नर्स आपको वहाँ पे फंक्शन क्या करना है, जो चेस्ट ट्यूब लगी हुई है उसको क्लैंप नहीं करना है और जो चेस्ट ड्रेनेज सिस्टम है उसको चेस्ट से बिलो आपको रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा जी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एम्स के एग्जाम्स के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which among the following is an example of isotonic intravenous solution. Isotonic IV solution का आपको एग्जाम्पल यहाँ पे बताना है, तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर कर देना है रिंगर्स लैक्टेट, या फिर आप आर एल सॉल्यूशन भी शॉर्ट फॉर्म में बोल सकते हो। ये क्या है, isotonic intravenous solution. Next question देखिएगा, calculate the drop per minute if a nurse wants to administer IV fluid at a rate of 60 ml per hour using a micro drip set. यहाँ पे micro drip set and macro drip set दोनों की वैल्यूज आपको पता होनी चाहिए कि कितनी जो है ड्रॉप पर मिनट उसमें चलाई जाती है। माइक्रो ड्रिप में कितनी होती है, मैक्रो ड्रिप के अंदर कितनी होती है। मैक्रो ड्रिप की आपको पूछी जाए तो आपको 20 ड्रॉप्स पर मिनट आपको करनी है। अगर आपको मैक्रो ड्रिप की पूछे तो 20 ड्रॉप्स पर मिनट आपको करनी है। यहाँ पे आपको माइक्रो ड्रिप की पूछी गई तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है ऑप्शन डी।
60 drops per minute. Okay, next question देखिएगा, Z track technique is used in. पहले बहुत ही फेमस क्वेश्चन होता था ये जेड ट्रैक टेक्निक वाला क्वेश्चन, और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, अभी, अ, नेक्स्ट कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आपको देखने को भी मिल सकता है। जो जेड ट्रैक टेक्निक यूज ली जाती है वो कौन से रूट से यूज ली जाती है? तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है ऑप्शन बी, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन। जब किसी पेशेंट को आयरन दिया जाता है, जब आयरन लगाया जाता है इंट्रामस्कुलरली, तो जेड ट्रैक टेक्निक से ही लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, medication dissolved in a clear fluid containing water and alcohol and is often sweetened. देखिए वो कौन सी मेडिकेशंस होती है जिनको क्लियर फ्लूइड के अंदर मिला लिया जाता है, डिजोल्व किया जाता है या फिर अल्कोहल के अंदर डिजोल्व किया जाता है, जिससे उसका स्वाद भी कैसा हो जाता है, स्वीटेंड हो जाता है, तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहते हैं? सिरप। सिरप आपने सुना होगा, जो, अ, दवाई आती है, कौन सी वाली सिरप जो आती है, जैसे टॉरेक्स हुई, जो कफ सिरप आती है, वो उनका जो, अ, टेस्ट होता है वो स्वीटन होता है और वो अल्कोहल उनके अंदर भी प्रेजेंट होते हैं, क्लियर फ्लूइड भी होता है, तो वो जो मेडिकेशंस डिजोल्व की जाती है उन्हें क्या कहते हैं? सिरप कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 1 ऑन्स इज इक्विवेलेंट टू, एक ऑन्स किसके बराबर होता है? तो आपको आंसर करना है 2 टेबल स्पून के बराबर होता है। एक ऑन्स अगर आपको एम एल में पूछे तो आपको आंसर क्या करना है, 30 एम एल, क्योंकि 1 टेबल स्पून के अंदर कितना होता है, 15 एम एल। अगर आपको टी स्पून बोले, टी स्पून बोले तो 5 एम एल आपको बता देना है। तो ये मैंने आपको तीन वैल्यू अलग-अलग बता दी है। 1 पिंट का मतलब होता है 500 एम एल, कितना होता है 1 pint is equal to 500 M L. Next question देखिए, the form of preparation where medication is encased in a gelatin shell. देखिए यहाँ पे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और यहाँ पे आपको आंसर क्या करना है, कैप्सूल। यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, वो कौन सी मेडिकेशंस होती है जिनको प्रिपेयर किया जाता है जिलेटिन सेल की एनकेस्ड से, यानी कवरिंग से, तो वो कौन से होते हैं, कैप्सूल। कैप्सूल के ऊपर क्या होती है, जिलेटिन सेल की कवरिंग होती है, उनके अंदर क्या होती है, मेडिकेशन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, What device will you give to a patient receiving budesonide inhalation using metered dose inhaler? वो जब आप डिवाइस एक यूज करते हैं M D I, metered dose inhaler, क्या बोलते हैं इसको शॉर्ट फॉर्म में, M D I, budesonide inhalation जब करवाई जाती है पेशेंट को, तो आप कौन सी डिवाइस उस पेशेंट को देते हैं या कौन सी आप एडवाइस उस पेशेंट को देते हैं? तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option C, rinse the mouth after inhalation. आपको क्या करना है, माउथ को धो लेना है। जब आप इनहेलेशन कर लेते हैं, ब्यूडेनोसाइड इनहेलेशन आपने जब मेटर्ड डोज इनहेलर से किया है, उसके बाद आपको क्या करना है, माउथ को वॉश करना है। रिंसे का मतलब है वॉश करना। ओके, आपको रिंसे से अगर समझ में नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पे लिख सकते हो वॉश, यानी आपको माउथ को क्या करना है, वॉश कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, If a patient receiving IV fluid develops tenderness, warmth and erythema at the site of IV cannula, Nurse should suspect. एक पेशेंट है जिसको आईवी फ्लूइड चल रहा है और आईवी फ्लूइड जब उसको चल रहा है, वो जब वो उसके मतलब वो रिसीव कर रहा है, उस टाइम नर्स क्या देखती है, उसके टेंडरनेस, वार्मथ एंड इरिथमा जैसी कंडीशंस आईवी साइट पे नर्स क्या करती है, ऑब्जर्व करती है, असेस करती है। तो नर्स क्या कहेगी उस पेशेंट को क्या हुआ है। नर्स को डॉक्टर भी पूछ सकता है कि भाई इसको टेंडरनेस यहाँ पे आईवी साइट पे हो रहा है, वार्मथ उसके कंडी जो स्किन है वो देखने को मिल रही है, एरिथमा उसको देखने को मिल रहा है, तो इस पेशेंट को इस आईवी साइट पे क्या हुआ है। तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर कर देना है ऑप्शन डी, फ्लेबाइटिस। और यहाँ से बेटा जी दो क्वेश्चन पूछे गए थे, इनफिल्ट्रेशन एंड फ्लेबाइटिस, दोनों की डेफिनेशन AIIMS NORCET 2020 के सेकंड शिफ्ट में पूछी गई थी। वैसे मैं आपको AIIMS NORCET 2020 का पेपर आपको, अ, जो है अवेलेबल करवा दूंगा, हमारे इस चैनल से आपको मिल जाएगा। तो आपको ये दोनों पढ़ लेना है, जो भी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं आईवी फ्लूइड या आईवी साइट से, तो वो आप ज़रूर पढ़ लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, while performing wound dressing nurse should clean the wound from. देखिए जब नर्स क्या कर रही है, वुंड की ड्रेसिंग परफॉर्म कर रही है, तो जो वुंड को क्लीन करते हैं वो किस टाइप से क्लीन किया जाता है, वुंड की क्लीनिंग आपको पूछेगी। एज ए नर्स आप कैसे वुंड को क्लीन करेंगे, कैसे आप साफ करेंगे, तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option B, periphery to centre. यानी कि जैसे ये वुंड बना हुआ है, ये एक घाव है, अब आपको पूछा जाता है कि आप इसे किस टाइप से साफ करेंगे ताकि उस पर आप वुंड ड्रेसिंग कर सको, आप इस वुंड पे आप ड्रेसिंग कर सको। तो आपको किस टाइप से करना है, आपको करना है पेरीफेरी टू सेंटर। जैसे ये आउटसाइड है, यहाँ से आप साफ करते गए, साफ करते गए और यहाँ पे सेंटर में आप पहुँच गए, तो आपको इस टाइप से आपको इस वुंड को क्या करना है, साफ करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, according to national pressure ulcer advisory panel a wound with exposed subcutaneous tissue belong to. जो national pressure ulcer advisory panel है उसके अकॉर्डिंग वो कौन सा वुंड होता है या किस टाइप का वो कौन सी स्टेज का वुंड होता है जो सबक्यूटेनियस टिश्यू को क्या कर जाता है, एक्सपोज कर जाता है। और ये प्रेशर अल्सर वाले क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, तो आप इन क्वेश्चंस को तो जरूर याद रखना है। तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर कर देना option C, stage third. Stage third के अंदर सबक्यूटेनियस टिश्यू भी एक्सपोज हो जाती है प्रेशर अल्सर के अंदर। प्रेशर अल्सर की आपने चार स्टेज पढ़ी होगी, first, second, third and fourth. Fourth के अंदर बोन दिखाई देने लग जाती है पेशेंट के। अगर पेशेंट को प्रेशर अल्सर, अगर प्रेशर अल्सर की वजह से बोन दिखाई दे रही है तो समझ जाना स्टेज फोर्थ के अंदर वो प्रेशर अल्सर पहुंच गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Frequency of removing and assessing the site of restraints in routine practice is. जो रिस्ट्रेंट आप यूज लेते हो, चाहे आप बच्चे पर यूज लो या फिर आप एडल्ट वन पे आप यूज लो, जो आप रिस्ट्रेंट यूज करते हो उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होनी चाहिए, उसको रिमूव कितने समय बाद कर देना चाहिए। ऐसा नहीं है अगर आप रिस्ट्रेंट किसी, चाहे मेंटल पेशेंट पे आप यूज़ कर रहे हो, रिस्ट्रेंट आप कई मेंटल पेशेंट पे कर रहे हो या बच्चे के ऊपर कर रहे हो या फिर एडल्ट वन के अंदर कर रहे हो, तो आप रिस्ट्रेंट को कितने समय तक आप लगा सकते हैं। ऐसा तो है नहीं पेशेंट को एनी टाइम बांधे रखेंगे, ऐसा आप नहीं कर सकते हैं। ओके, आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option B, two hours, every two hours. अगर आप रिस्ट्रेंट किसी भी पर्सन पे यूज़ कर रहे हो तो आपको प्रत्येक दो घंटे से आपको रिस्ट्रेंट को हटाना होगा। ओके, आपको दो घंटे से रिस्ट्रेंट को रिमूव करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, determinants of blood pressure are all of the following except. जो ब्लड प्रेशर है उसके सारे के सारे क्या है, डिटर्मिनेंट्स है, एक को छोड़कर। एक्सेप्ट से यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है और आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है ऑप्शन डी, इंट्रामस्कुलर, सॉरी यहाँ पे एक मिनट, यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना है option D, intramuscular cellular volume, sorry intramuscular fluid volume. Intracellular जो फ्लूइड वॉल्यूम है वो इसका क्या नहीं है, डिटर्मिनेंट नहीं है। बाकी जो तीन ऑप्शन दिए गए, पंपिंग एक्शन ऑफ हार्ट ये ब्लड प्रेशर को डिटर्मिनेंट करते हैं, पेरिफेरी वेस्कुलर रेसिस्टेंस ये भी ब्लड प्रेशर को डिटर्मिनेंट करते हैं, और जो इंट्रावेस्कुलर फ्लूइड वॉल्यूम होती है वो भी ब्लड प्रेशर को डिटर्मिनेंट करती है। लेकिन इंट्रासेलुलर फ्लूइड वॉल्यूम क्या नहीं है, ब्लड प्रेशर का डिटर्मिनेंट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, when a nurse select to wide bladder cuff for checking blood pressure the reading. देखिए यहाँ पे क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है, जो ब्लैडर कफ आता है, यहाँ पे देखिए एक नर्स जो है वो क्या कर रही है, वाइड ब्लैडर कफ, जब ब्लड प्रेशर ले रही है तो किस प्रकार का उसके पास में कफ है, वाइड है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा वाइड है वो, यानी कि उसकी जो कफ की चौड़ाई है वो ज़्यादा है, जैसे 10 सेंटीमीटर होनी चाहिए लेकिन वो कितना है, वो 15 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर एक्स्ट्रा है। तो उसमें जो ब्लड प्रेशर की जो रीडिंग आएगी वो किस टाइप की आएगी, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना है option B, will be low. अगर कफ की साइज या लेंथ अगर ज़्यादा है तो उससे क्या होगी, ब्लड प्रेशर की रीडिंग लो आएगी। अगर ये छोटा होगा, अगर ये छोटा होगा कफ तो उसमें रीडिंग क्या आएगी, इंक्रीज आएगी। तो आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना, जो ब्लैडर कफ आता है, जो ब्लड प्रेशर आप मेजर करते हैं उस टाइम जो कफ आप यूज़ करते हैं, अगर उस कफ की चौड़ाई ज़्यादा है, लेंथ उसकी ज़्यादा है तो ब्लड प्रेशर डिक्रीज मिलेगा, अगर कम है तो इंक्रीज मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, duration hand scrub during the procedure of medical hand washing as per CDC guideline. जो सीडीसी गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग हैंड वॉशिंग आपको मेडिकली हैंड वॉशिंग जो है वो आपको कितनी देर करनी चाहिए? आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर कर देना ऑप्शन बी 20 सेकेंड। 20 सेकेंड आपको hand washing, medically hand washing CDC guideline के अकॉर्डिंग आपको करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which among the following is not considered as a principle of surgical asepsis. यहाँ पे जो सर्जिकल असेप्सिस है उसके सारे के सारे प्रिंसिपल कंसिडर्ड किए गए हैं, एक को छोड़कर। एक्सेप्ट से भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लेकिन आपको यहाँ पे दिखाया गया कि नॉट कंसिडर्ड, आपको नॉट कंसिडर्ड से क्वेश्चन पूछा गया है और एक्सेप्ट से भी same as it is question पूछा जा सकता है और सेम एज इट इज आपको ऑप्शंस मिलेंगे। आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option D, the edge of a sterile field is considered as sterile. ये गलत है, बाकी जो तीन ऑप्शन आपको दिए गए हैं वो प्रिंसिपल है, किसके? सर्जिकल असेप्सिस के, ये प्रिंसिपल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the point of maximum impulses of cardiac apex is best located at. जो कार्डियक अपेक्स होता है जिससे आप पल्सेज मैक्सिमम आप जो सुनते हैं वो किस जगह पे लोकेटेड होता है? तो आपको यानी कि सीधी सीधी बात कहें, जो आप पल्स चेक करते हो कार्डियक अपेक्स से जो आपको अच्छे से सुनाई देती है वो किस जगह लोकेटेड होती है ये आप बता दीजिए। तो आपको यहाँ पे, आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option A, fifth intercostal space just medial to the left midi mid clavicular line. जो फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस होता है जिसे शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं आईसीएस, इंटरकोस्टल स्पेस, जो फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस है और just medial to left mid clavicular line, जो लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन है उसके जस्ट मिडल में होता है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस के पास में, वहां से इम्पल्सेज, जो इम्पल्सेज होती है वो, वो बहुत ही अच्छे से सुनाई देती है। नेक्स्ट देखिए question, if the patient can take breath only in sitting और upright positions is termed as. Patient यदि ब्रीदिंग कैसे कर रहा है, सीटिंग या फिर अपराइट पोजीशन के अंदर, तो आप इस टर्म को क्या कहेंगे? इस टर्म को कहते हैं ऑर्थोपनिया। क्या कहते हैं? ऑर्थोपनिया। अगर पेशेंट सीटिंग या फिर अपराइट पोजीशन में ब्रीद करता है और किसी भी पोजीशन में वो ब्रीद नहीं कर पाता है तो उस टर्म को क्या कहते हैं? Orthopnoea. Next question and last question आज के इस पार्ट का, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। On palpation of abdomen nurse finds tenderness in right iliac fossa, it is an example of. आप जब एब्डोमन एज ए नर्स जब आप एब्डोमन को क्या कर रहे हैं, पाल्पेट कर रहे हैं, जब आप पाल्पेट कर रहे हैं तो आपको टेंडरनेस नजर आती है राइट इलियक फोसा के अंदर। अब आपको ये पूछा गया है कि ये किस टाइप का एग्जाम्पल है, भाई सब्जेक्टिव डाटा का एग्जाम्पल है या फिर हिस्टोरिकल डाटा का है, या सब्जेक्टिव जो ऑब्जेक्टिव डाटा उसका है, या फिर पाल्पेशन डाटा का एग्जाम्पल है। आपको एग्जाम्पल बताना है कि किस टाइप का ये एग्जाम्पल है, तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है ऑप्शन सी, ऑब्जेक्टिव डाटा। सब्जेक्टिव डाटा वो होते हैं जो पेशेंट खुद बताता है, जो पेशेंट कंप्लेन करता है वो क्या होते हैं, सब्जेक्टिव डाटा। ऑब्जेक्टिव डाटा क्या होते हैं, जो आप खुद ऑब्जर्व करते हैं उसी पेशेंट के अंदर। तो दोस्तों ये थे हमारे 40 क्वेश्चंस और इनकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर मिली जाएगी। और अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर देना, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब करते जाना और बेल आइकन बटन को भी दबाते जाना ताकि आपको आने वाली हर एक लेटेस्ट अपडेट जल्द से जल्दी मिलते रहे। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा, घर पर रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा और पढ़ते रहिएगा। Thank you so very much.